आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये देख के मुझे काफी ज्यादा दुख हुआ और मैं कुछ कहानियां आपको बताना चाहूंगा। तो Kadaisi Vivasayi बहुत ही शानदार तमिल मूवी, मैंने देखी नहीं है बट तारीफें बहुत सुनी है। अवार्ड विनिंग मूवी है, मणिकंदन ने डायरेक्ट की है। Vijay Sethupathi was the supporting actor in this. किसानों की प्रॉब्लम्स के बारे में ये मूवी बताती है। अब इनकी एक्टर थी Kasiammal, ये एक्ट्रेस थी, चौहत्तर साल की थी। इनका बेटा था। चार फरवरी की बात है, रात को तीन बजे इनका बेटा इक्यावन साल का अपनी बीवी से तलाक ले लिया और रात के तीन बजे जो है इनका बेटा पहुंचता है, बोलता है मुझे पैसा चाहिए शराब पीने के लिए। पैसा नहीं मिला तो बेटे ने उठाया लकड़ी का डंडा और अपनी मां को पीट पीट के मार डाला। शराब के पैसे नहीं मिले, फिट ऑफ रेज हुआ, मार दिया, जान से मार दिया। पूरी तमिल मूवी इंडस्ट्री शौक में। निकमोड़ी नाम है इसके बेटे का। गिरफ्तार किया गया, सजा दी गई है, धारा 302 मर्डर की धारा जो है वो लगाई गई है। और ये सुबह तीन बजे जो है इनको जान से मार दिया गया। इनकी खुद की मां थी। पहली बात तो जो एडिक्शन होता है ना, वो आपको किसी भी लेवल पे ले जा सकता है। हमने एडिक्शन मैनेजमेंट का course भी बनाया है और वो आपको पागल बना सकता है। ड्रग्स हो, शराब हो, इसकी तो बात है, बट यहां पे हम एल्डरली अब्यूज की बात करेंगे। अभी मैं उदयपुर गया था, अभी जस्ट मैं एक दो दिन पहले वापस आया हूं, एक हफ्ते मैं राजस्थान में ही था। तो वहां पे क्या हुआ कि मैं और मेरी वाइफ वेटिंग रूम में जो है वो वेट कर रहे थे, ठीक है। हमारी ट्रेन जो थी वो जयपुर के लिए थी, लगभग साढ़े बारह बजे रात में। तो अब क्या हुआ कि हम लोग ग्यारह ग्यारह बजे आ गए स्टेशन पे, दस बजे, और वहां पे एक बूढ़ी औरत आई, है ना, बहुत ही एकदम पतला सा कपड़ा पहना, ठंड थी, ठंड का समय है तो उदयपुर में भी थोड़ी ठंड थी। तो अब क्या हुआ कि हम उनको देख रहे और काफी स्मेल सी आ रही थी उनके पास से, और she was very educated, वो काफी पढ़ी लिखी थी। तो उन्होंने घड़ी पहनी हुई थी, तो घड़ी जो है वो खुल नहीं रही थी। तो पहले मेरी, मैं बाहर था थोड़ा, मेरी वाइफ को बुलाया तो उन्होंने घड़ी वो नहीं खुल पाई वो। फिर मैं आया तो किसी तरीके से हम लोग ने घड़ी खोली। तो फिर मैंने पूछा कि आप इतनी, मतलब आप यहाँ क्या कर रही हैं, आपके पास कोई सामान नहीं है, आप कुछ नहीं है, आप यहाँ। तो उन्होंने कहा कि बेटा यहाँ पे बगल में उदयपुर में तारा आश्रम है ना, मैं वहां रहती हूँ। मैंने कहा तो आप वहां जाइए, अभी ठंड है, आप यहाँ पे बैठी हुई हैं, मतलब कहीं आपको जाना है क्या? कहता नहीं मैं जोधपुर से आ रहा हूँ, मुझे यही बगल में जाना है। मैंने कहा तो जाइए। कहता बेटा ऑटो वाला चार सौ रुपये मांग रहा है इस समय।
तो मैंने कहा ठीक है, ऑटो वाला मांग रहा है तो सुबह भी तो इतना ही मांगेगा। तो कहने नहीं, सुबह इतने नहीं मांगेगा। हमने कहा क्या दिक्कत है, मतलब आपका कोई मुझे कोई कोई दिख नहीं रहा, आप अकेली दिख रहे हो, मतलब आपका घर है, आप आश्रम में बोल रहे हो, क्या है मतलब। तो उन्होंने कहा कि बेटा, मतलब मैंने पूछा कि आपकी फैमिली है, बेटा बेटा है कोई क्या? तब उन्होंने बताया कि बेटा ऐसा है ना कि अब कुछ रहा नहीं मेरे पास। मैंने कहा क्यों? बोला कि बेटा ऐसा है कि मेरा जो बच्चा है, मेरा बेटा है, बट मेरा बेटा मुझे पूछता नहीं है, तो मैं वृद्धाश्रम में रहने के लिए तैयार हूं, मतलब मजबूर हूं। अब अभी मेरे बेटा, जो मेरा बेटा, मेरी पोती की शादी थी, मतलब बड़े हैं, उसका बेटा काफी बड़ा था, एक महीने पहले शादी थी और मुझे पूछा नहीं, अपनी मां को नहीं पूछा। मैं जब उसके घर में रहती थी तो कुछ भी नहीं था मेरे पास, मतलब वो आ, रोटी तक क्या पानी तक नहीं पूछता था कि मम्मी आप ठीक हो, पानी पी लो। मैंने उसको गोद में खिलाया, मैंने उसको मतलब पूरी प्रोटेक्शन दी, सब कुछ उसको यहां तक बनाया जहां पे आज वो है। बट आज वो मेरे लिए जब इतना ज्यादा डिसरिगार्ड किया तो मैंने घर ही छोड़ दिया, जहां पे मेरी हर दिन बेइज्जती हो रही हो, मैं आई वॉज फेसिंग अब्यूज, तो मुझे वो छोड़ना पड़ा और आज मैं यहीं पे रह रही हूं तारा आश्रम में। एक और कहानी, मेरे बगल में यहाँ पे एक सरदार जी बैठते थे, आ, काफ़ी बूढ़े थे, तो हम लोग काफ़ी मदद वदद कर देते थे उनकी। आ, मेरा जो छोटा भाई है वो काफ़ी मदद करता था। तो अभी हाल ही में उनकी एक डेढ़ महीने पहले डेथ हुई। तो वो वो सुबह आ जाते थे, शाम को जाते थे, और उनके साथ भी वही प्रॉब्लम कि उनके बच्चों का बहुत बड़ा बंगला था, कोठी थी, और इतनी बड़ी कोठी में अपने माँ बाप के लिए एक रूम नहीं, एक कमरा नहीं है ना। इतना कुछ करने के बाद रेमंड्स के मालिक, रेमंड्स के मालिक सड़क पे हैं, बच्चे ने भगा दिया। कुछ केसेस ऐसे मैंने देखे, बताया गया जब मैं एक आश्रम गया था तो कि मतलब आप ये समझिए कि बच्चे आते हैं, जो पेपर होते हैं अंगूठा लगवाते हैं, उसके बाद गाड़ी से उतारते हैं, बोलते हैं आप यहीं रुको मैं आ रहा हूं, फिर वो कभी नहीं आते हैं और मां बाप के पास कोई चारा नहीं रहता। यह है तो बूढ़ा तो हर किसी को होना है, आप भी बूढ़े होंगे। इसका एक साइड ये भी है, मैंने ये देखा कि जैसे मैं जहां पे रहता था पहले, मतलब बहुत पहले, तो वहां पे मैं सामने देखता था कि एक औरत जो है वो बहुत ही ज्यादा अपनी सास को सता रही है, ठीक है, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा परेशान कर रही है। अब जब वो बूढ़ी होगी तो हो सकता है उसको भी ऐसे ही ट्रीटमेंट मिले, तो हो सकता है ये कर्मा हो, ये वापस आता हो कि अगर आपने ऐसा किया तो आपके साथ भी वैसा होगा। बट जो भी हो, बुढ़ापे में जब आपका कोई सहारा नहीं है, इस तरीके की हरकतें नहीं करनी चाहिए। तो इसमें सरकार को बहुत ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। यहां पे अपनी मां को इसने मार दिया। अब यह तो एक एडिक्शन की बात है, अल्कोहल एडिक्शन की बात, लेकिन ऐसे बहुत सारे केसेस, आप आश्रम जाइए, सही सलामत जाएंगे, लेकिन पूरे गीले होके वापस आएंगे, आपके आंसुओं से आपके पूरे कपड़े गीले हो जाएंगे। ऐसी ऐसी कहानियां हैं, ठीक है। तो सरकार को इस पे बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। एक ऐसा लॉ बनाए कि अगर मां बाप कंप्लेन कर दे तो खेल खत्म। 50% जो भी आप कमा रहे हैं आपको अपने मां बाप को देना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि मां बाप के पास तो यह होना चाहिए कि उनको अपने पैसे कभी बच्चों को देने ही नहीं चाहिए, समझ रहे? लास्ट तक उनको अपने पैसे अपने पास बचा के रखने चाहिए। वो पुरानी मूवी थी ना अवतार, या बहुत सारी मूवीज में सही दिखाया गया, जहां पैसे आए बच्चे खत्म करते, जहां जब तक पैसे हैं तब तक बच्चे इज्जत करेंगे। तो कभी भी मां बाप को मोह माया में आके पैसे नहीं देने चाहिए पूरे, और देने ही नहीं चाहिए बेसिकली, तो उनको अपने पास ही रखना चाहिए, सपोर्ट करें, उसके बाद बस अपने पैरों पे खड़े हो गए, अब निकलो यहां से। अमेरिका वाला कंसेप्ट, आप वो पैसे अपनी प्रॉपर्टी अपने लिए बचा के रखें, मोह माया में ना आए। रेमंड्स क्या हल हुआ, सारे शेयर्स दे दिए, किराए के घर में रह रहे हैं रेमंड्स के मालिक। तो ये है, लॉ लाना चाहिए, सरकार को इन पे ध्यान देना चाहिए। ये बहुत बड़ा भाई जो आज है वो बूढ़ा होगा, और बहुत सारे लोगों का यही हाल है। बुढ़ापे में ज्यादा सपोर्ट चाहिए होता है, ज्यादा प्यार चाहिए होता है। लेकिन हमको क्या लगता है कि हम कभी बूढ़े नहीं होंगे, हम उनके साथ बदतमीजियां करते हैं, हम ये भूल जाते हैं कि उनकी बद, उन्होंने हमारी कितनी बदतमीजियां सही हैं, आज उन्हीं की वजह से हम हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ये तो पूरा लॉ लाए कि अगर मान लीजिए चलो अब कोई चारा नहीं बचा, पेरेंट्स ने अपनी संपत्ति भी दे दी, बट एक कंप्लेन से जो यहां पे बच्चे हैं उनको आधी से ज्यादा दौलत या जो भी कमाए उसका 50% उनको दे, पूरा मां बाप का एक एक चीज उनको बहुत बढ़िया तरीके से रखे। इस पे ध्यान देने की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो मैं तो विनती करूंगा सरकार से कि ऐसा कुछ लॉ लेके आए। एल्डरली अब्यूज के लिए लॉ है बट इतने सख्त नहीं है, ठीक है। तो ये बहुत ही ज्यादा एक दुखद खबर थी। अब ये एक्ट्रेस थी, बताइए, Kadaisi Vivasayi बहुत ही शानदार मूवी थी, इसमें इन्होंने एक्ट किया था, अवार्ड विनिंग मूवी थी ये थी ये। और जब ये बात सामने आई तो हर कोई एवरीवन नमा कोड़ी जो है इनके बेटे का नाम इक्यावन साल का था वो। बस ये अल्कोहल की वजह से झगड़ा हुआ और पीट पीट के मार दिया। और ऐसे आजकल केसेस आपको बहुत सारे देखने को मिल रही हैं। तो हम तो यही चाहेंगे कि ऐसा कोई भी ना हो जो हमारे माँ बाप है, उनका आशीर्वाद हमारे ऊपर जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग हमेशा बना रहे कि उन्हीं की दुआओं से आप आगे बढ़ते हैं। हो सकता है शॉर्ट टर्म में आपको लग रहा हो कि सब बढ़िया है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये जब बद्दुआ लगती है ना, मैंने उनसे पूछा अम्मा से, उन्होंने कहा कि बेटा अब हमने अपने आप को समझा लिया है। भगवान की यही इच्छा है, हमने अपने आप को समझा लिया कि मेरा बेटा मेरे साथ नहीं है, मेरे बेटे ने। कितना पेनफुल है ये, आप समझ रहे हो कि आप अपने बच्चे से सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं और वही आपको बड़े होकर बाहर निकालते तो मुझे, मैं तो दो दिन तक सोचता रहा, काफ़ी डिस्टर्ब रहा उनकी कहानी सुन के, उनकी ऐसी हालत देख के। मैंने वादा भी किया कि अगली बार मैं आऊँगा तो डेफिनेटली विज़िट करूँगा कॉन्टैक्ट में रहिएगा। लेकिन बहुत दुखद है ये एक तरीके से। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. अगर आपको भी कोई ऐसा मिले, ठीक है, तो शेयर ज़रूर करें, इस तरीके की स्टोरीज को सरकार तक पहुंचाएँ और बातचीत करें ऐसे लोगों से, मदद करें उनकी अगर जितनी भी हो सकती है। इससे काफ़ी समाज का भला होगा। Thank you so much.